स्वागत है गाइज आपके अपने YouTube channel happy life study में। सो गाइज आज हम इकोनॉमिक्स के सौ क्वेश्चनों को देखेंगे। तो ये paper BA second semester economics का है। इकोनॉमिक्स के इस पेपर का शीर्षक है माइक्रो इकोनॉमिक्स। ये बीए सेकंड सेमेस्टर के सिलेबस के अंतर्गत है। ये ये paper K R P G college में हुआ था, जो अटैच है के आर पी जी कॉलेज सरकारी कॉलेज है, जो अटैच है अंबेडकर यूनिवर्सिटी आगरा से। तो सो गाइस हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट की ओर। स्फीति दशाओं में आर्थिक विषमताएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अत्यधिक घाटे की अर्थव्यवस्था से उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा स्फीति हानिप्रद है इनके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिलिप्स वक्र को प्रस्तुत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिलिप्स वक्र दर्शाता है। Next question, question number six, समष्टि अर्थशास्त्र में अध्ययन नहीं किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समष्टि अर्थशास्त्र का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य जीवन स्तर का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र में मैक्रो शब्द का प्रयोग सबसे पहले किया किसने? नेक्स्ट क्वेश्चन, समष्टि अर्थशास्त्र में अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यापार चक्र के कारणों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, समीकरण y equal to C plus I किस प्रकार के विश्लेषण को व्यक्त करता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, समष्टि अर्थशास्त्र का अध्ययन उपयोगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अर्थशास्त्री की राष्ट्रीय आय की परिभाषा उत्पादन पर आधारित है? नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कथन सत्य है? Next question number sixteen, NDP प्राप्त करने के लिए जीडीपी में किसको घटाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, वास्तविक राष्ट्रीय अपॉन जनसंख्या इजकल टू क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आय से आशय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीएनपी में क्या सम्मिलित नहीं होता? नेक्स्ट क्वेश्चन, जीएनपी प्राप्त करने के लिए जीडीपी में जोड़ना होगा, क्या जोड़ना होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद से आशय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थव्यवस्था में एक वर्ष में सभी वस्तुओं का अंतिम उत्पादन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाजार मूल्य पर देश के सकल उत्पाद की गणना में निम्नलिखित में से एक शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सीधे सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि करेगा?
सो गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है और मैं काफ़ी मेहनत करके आपको ये क्वेश्चन पेपर उपलब्ध करा रहा हूँ, तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तिगत व्यय योग्य आय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहरी गणना का मतलब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे सब्सिडी का मतलब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान अनुमान किसके द्वारा लगाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यह्रास का अर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत एक विकासशील अर्थव्यवस्था है, इसके लिए अर्थशास्त्रियों की अपनी राष्ट्रीय आय का आकलन करते समय इनकी इनका इसका सामना करना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रति व्यक्ति आय बढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोहरी गणना का अर्थ है समान मान गिनना। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स, राष्ट्रीय आय समाज की वस्तुगत या भौतिक वस्तु का जिसमें विदेशों से प्राप्त आय भी सम्मिलित होती है वह भाग है जिसे मुद्रा में पाया जाता है। कथन किसका है? नेक्स्ट क्वेश्चन। सो गाइस, मैं आपको बता दूं के आर पी जी कॉलेज में मैं पढ़ता हूं जो अंबेडकर यूनिवर्सिटी से अटैच है। सो गाइस, इस कॉलेज में बीए में जितने भी क्वेश्चन, जितने भी पेपर होते हैं बीए में, वो सारे पेपर मैं आपको उपलब्ध कराता हूं guys. So guys, next question की ओर चलते हैं। एक त्रिक्षेत्रीय मॉडल में आय के चक्रीय प्रवाह से रिसाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक खुली अर्थव्यवस्था से आय के चक्रीय प्रवाह में किस क्षेत्र को सम्मिलित किया जाता है? सो गाइस, बता दूं ये सब्जेक्ट मेरे पास नहीं है। सो गाइस, इसके आंसर ढूंढना मेरे लिए बहुत मुश्किल था, इसलिए आप कृपया करके इसके आंसर स्वयं सर्च करने की कृपा करें। सो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रतिष्ठित रोजगार का सिद्धांत संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोजगार का प्रतिष्ठित सिद्धांत किस मान्यता पर आधारित है? नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों के संदर्भ में क्या सत्य है? नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित रोजगार सिद्धांत प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित रोजगार सिद्धांत में वस्तु एवं सावन बाजार में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रति पूर्ति स्वयं, नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्ति स्वयं सदैव अपनी मांग उत्पन्न करती है, यह कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के रोजगार सिद्धांत की व्याख्या क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभावपूर्ण मांग का संबंध किस अर्थशास्त्री से है? नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभावपूर्ण मांग किस तत्व द्वारा निर्धारित होती है? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स का रोजगार सिद्धांत संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के रोजगार सिद्धांत के लिए क्या सत्य नहीं है? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के अनुसार अति उत्पादन और बेरोजगारी का कारण क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के अनुसार रोजगार के स्तर का निर्वाण निर्वाण बिंदु होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रभावपूर्ण मांग किसका सूचक है? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के रोजगार सिद्धांत का प्रारंभिक बिंदु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति का सूत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोग फलन को व्यक्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोग में वृद्धि का आय में वृद्धि से अनुमात अनुपात होता है उसे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोग में वृद्धि का आय में वृद्धि से अनुपात होता है उसे क्या कहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोग का मनोवैज्ञानिक नियम कब लागू नहीं होते? नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोग संबंधी मनोवैज्ञानिक नियम प्रतिपादित किया जाता है, किसने प्रतिपादित किया है? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के अनुसार कुल आय में वृद्धि के कारण उपभोग व्यय की वृद्धि आय वृद्धि की तुलना में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थायी आय परिकल्पना प्रस्तुत की। Next question sixty one, C plus five बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति शून्य होने पर गुणक का मान हो, होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोग फलन की धारणा का प्रतिपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? नेक्स्ट क्वेश्चन, सीमांत उपभोग प्रवृत्ति का आकार क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन वास्तविक निवेश नहीं है? नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी विनियोजन निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीन पूंजी परिसंपत्तियों में निवेश के लिए आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूंजी की सीमांत क्षमता को प्रभावित करने वाले तत्व हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विनियोग बढ़ने पर पूंजी की सीमांत उत्पादकता पर क्या प्रभाव पड़ता है? नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी वन, गुणक का आकार निर्भर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरित विनियोग एक स्तर के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपके स्तर से कौन सा विनियोग प्रभावित नहीं होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, पूंजी की सीमांत क्षमता संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरित निवेश को प्रभावित करने वाले कारक हैं। सो गाइस, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। बीए के सभी सेमेस्टर के आपको पेपर इसमें उपलब्ध हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा निवेश लाभ तथा आय प्रायोजित होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, निवेश गुणक को निम्न में से किसके द्वारा व्यक्त किया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणक संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणक क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति शून्य है तो गुणक का मूल्य क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, गुणक का मूल्य सदैव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि सीमांत उपभोग प्रवृत्ति 0.5 है तो गुणक का मूल्य क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि M P S equal to one upon ten है तो गुणक का मूल्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्याज के परंपरावादी सिद्धांत के प्रतिपादक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्याज के आधुनिक सिद्धांत का प्रतिपादन किया किया है किसने? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स ने तरलता पसंदगी सिद्धांत में अधिक ध्यान दिया है किस पर? नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के अनुसार ब्याज एक। नेक्स्ट क्वेश्चन, घटनाओं का पूर्वानुमान लगाना लगाकर लाभ कमाने की प्रवृत्ति को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तरलता जाल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्याज पूंजी के त्याग का प्रतिफल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के ब्याज सिद्धांत को किस नाम से जाना जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित अर्थशास्त्रियों द्वारा प्रतिपादित ब्याज का सिद्धांत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन्स के अनुसार ब्याज का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एलपी वक्र किन दो कारकों को मिलाकर खींचा जाता है? सो गाइस, मैं सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन बोल रहा हूँ, आप इसके ऑप्शन को भी देखें वीडियो को पॉज करके, और जो ऑप्शन सही हो उसे कृपया नोट करें। अच्छे नोट्स तैयार कर लें आप सभी, तभी अच्छी तैयारी हो पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन 95, ब्याज का आधुनिक सिद्धांत प्रस्तुत किया। नेक्स्ट क्वेश्चन 96, मुद्रा स्फीति में मूल मुद्रा का मूल्य और वस्तु का मूल्य क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा स्फीति की स्थिति में आर्थिक विषमता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्फीति अंतराल के विचार का प्रतिपादन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रा स्फीति में मुद्रा का मूल्य और वस्तु का मुद्र मूल्य। Next question, next question number hundred, सामान्य अर्थों में मुद्रा स्फीति वह दशा है जिसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इस प्रकार पूरे सौ क्वेश्चन हो गए। सो गाइस, आपको ये वीडियो पसंद आई हो और भी आप B A second sem B S सभी सेमेस्टर के आप क्वेश्चन पेपर चाहते हो तो मेरे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। सो गाइस, धन्यवाद। ये अंबेडकर यूनिवर्सिटी का पेपर था। आप सभी अच्छे से अच्छे नोट्स बनाकर तैयार करें, क्योंकि नोट्स से ही बेहतरीन तैयारी हो पाती है। मैं स्वयं ही यूट्यूब पे सर्च करता हूँ और previous paper को नोट्स करता हूँ, उसी के बाद मैं फाइनल तैयारी करता हूँ। सो गाइज, तैयारी का एक समय होता है और एक फाइनल तैयारी का एक समय होता है। सो गाइज, अभी आप तैयारी करें और फिर फाइनल तैयारी करें। धन्यवाद।